सुहाग का सबसे बड़ा पर्व आ गया, karwa chauth आ गया। आज हर पत्नी अपने पति की लंबी उम्र के लिए शाम को पूजा करेंगी। अभी व्रत किया है और इस खास मौके पर मैंने भी पूरी तैयारी कर ली है और तैयारी के साथ ही आई हूँ। आज हम बात करेंगे कि पति की लंबी उम्र के लिए शाम को पत्नियां व्रत और पूजा कैसे करें और पति पत्नी एक दूसरे को प्यार बढ़ाने के लिए कैसा गिफ्ट दें। मेरे पास ऐसी बहुत सारी खास जानकारियां हैं, तो चलिए karwa chauth के खास मौके पर हर सुहागन के पसंदीदा शो की शुरुआत करते हैं। आज karwa chauth है, बहुत ही ज़्यादा खास दिन है, तो जाहिर है आज मैं जितने भी महा उपाय बताऊंगी वो पति पत्नी के रिश्तों से जुड़े हुए ही होंगे। तो चलिए पहले महा उपाय की बात करते हैं। क्या पति के साथ रिश्ते में दूरियां आ रही हैं? ऐसे में आपको क्या करना है, एक तांबे के लोटे में पानी भरकर और लाल चंदन मिलाकर जहां आप और आपके पति सोते हैं वहां सिरहाने रखकर सो जाएं। सुबह उठकर नहाने के बाद सबसे पहले उसे तुलसी के पौधे में चढ़ाएं। आपके रिश्तों में प्यार बढ़ने लगेगा। आज सुबह से सभी सुहागनों ने अपने पति की लंबी उम्र के लिए karwa chauth का व्रत रखा होगा। मैं जानती हूँ आज आप सारा दिन चांद निकलने का इंतजार करेंगी। इस इंतजार को थोड़ा कम कर देती हूँ और आपको बताती हूँ आज चांद कितने बजे निकलेगा। आज रात चांद निकलेगा साढ़े आठ से नौ बजे के बीच में। हर जगह के हिसाब से अलग-अलग होता है, पर मैं आपको सलाह दूंगी कि साढ़े आठ बजे अपने छत पर अपना पूजा का सामान लेकर पहुंच जाएं, ताकि जैसे ही चांद निकले आप उसका दीदार कर सकें, आपको लंबा इंतजार ना करना पड़े। चांद का टाइम तो आपको बता दिया, अब आपको पूजा का शुभ मुहूर्त भी तो बताना है। जानिए आज पूजा का शुभ मुहूर्त कब है। karwa chauth की पूजा आपको आज शाम को पाँच बजकर पचपन मिनट से शाम को सात बजकर नौ मिनट के बीच कर लेनी है। आपको एक घंटा चौदह मिनट का वक्त मिलेगा। शुभ मुहूर्त तो आपने जान लिया, आप जानिए आज शाम को आपको पूजा कैसे करनी है। एकदम ध्यान से सुनिएगा ताकि कल कोई गलती ना हो। नारद पुराण में लिखा है कि इस दिन भगवान गणेश की पूजा करनी चाहिए। karwa chauth की पूजा करने के लिए बालू या सफेद मिट्टी की आपको एक वेदी बना लेनी है। उसके बाद ओम शिवाय नमः कहते हुए पार्वती माँ का, ओम नमः शिवाय से शिव जी का, ओम षडमुखाय नमः से स्वामी कार्तिकेय का और ओम गणेशाय नमः से गणेश जी का, साथ साथ ओम सोमाय नमः से चंद्रमा की पूजा करनी है। फिर इन्हें लड्डू का प्रसाद चढ़ाते हैं। साथ ही एक लोटा, कपड़ा और दक्षिणा के रूप में कुछ पैसे इन्हें चढ़ाइए। पूजा के बाद karwa chauth की कथा सुननी चाहिए। जिससे भी कथा सुने उसे दक्षिणा जरूर दें। चंद्रमा को अर्घ देने से छलनी से अपने पति को फिर उसके बाद देखिए। पति के हाथों से ही पानी पीकर व्रत खोलिए।
ये व्रत 16 या 12 वर्षों तक करके उद्यापन भी कर सकते हैं। karwa chauth पर पति पत्नी का प्यार बढ़ाने के लिए दूसरा महा उपाय जानिए। अच्छा, पहले तो ये बताइए कि क्या आपके घर में पति पत्नी में अनबन रहती है, तो इसको दूर करते हैं। अगर हस्बैंड वाइफ के बीच बोलचाल बंद हो गई है या कम बात होती है, बात होते ही झगड़े हो जाते हैं, दोनों पति पत्नी को वेंसडे के दिन दो घंटे का मौन धारण करना चाहिए। वैसे तो शांत रहने से 90% झगड़े अपने आप ही खत्म हो जाते हैं, लेकिन बुधवार के दिन एक विशेष कारण है। आप दो घंटे का मौन रखिए, फिर मुझे बताइए, लेकिन बाकी दिन उल्टा सीधा बोलकर इसकी भरपाई नहीं कीजिएगा। बुधवार के दिन मौन रहने से आपका बुध स्ट्रांग हो जाता है और जब बुध स्ट्रांग होता है तो कम्युनिकेशन से फायदा होता है, नुकसान नहीं। आपको व्रत कैसे रखना है, पूजा कैसे करनी है, ये सब तो आपने जान लिया, लेकिन व्रत तोड़ने का तरीका भी तो जान लीजिए, क्योंकि अगर आपने गलत तरीके से व्रत तोड़ा तो आपकी सेहत भी खराब हो सकती है। इसीलिए ये जानना बेहद ज़रूरी है। ज़्यादा ऑयली और हाई कैलोरी वाला खाना बिल्कुल ना खाएं, क्योंकि पूरे दिन भूखे रहने के बाद अचानक ऐसा खाना सेहत पर बुरा असर करता है। अपना व्रत कोई फल खाकर खोलें तो ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। व्रत के तुरंत बाद ज़्यादा हैवी खाना ना खाएं। दूध की चाय की जगह ग्रीन टी या लेमन टी ले सकते हैं। मीठे व्यंजनों के रूप में आप खीर भी ले सकते हैं। खीर को ज़्यादा पौष्टिक बनाने के लिए उसमें ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। karwa chauth पे सरगी यानी कि सास की ओर से बहू को दी जाने वाली भेंट को सरगी कहते हैं। सरगी की टोकरी में साड़ी, सिंदूर, लाल और हरे रंग की चूड़ियां, मेहंदी, नारियल, फेनियां, सेवैयां और फल, ये सारी चीज़ें देने का रिवाज है। सरगी की टोकरी में दिए जाने वाले फल और खाने के लिए दूसरी चीज़ों का ही karwa chauth से पहले तारों की छांव में सेवन किया जाता है। अब सबसे खास बात, हस्बैंड वाइफ जब व्रत खोलें तो एक दूसरे को गिफ्ट ज़रूर दें। आपको क्या गिफ्ट देना है जिससे आपका प्यार बढ़े? अगर ये आपकी राशि के हिसाब से होगा तो ज़्यादा असर देगा। मैं आपको ऑप्शंस दे देती हूँ, फिर आगे आप चूज कर लीजिएगा। अगर आपके पति या पत्नी की राशि मेष है तो पति पत्नी को पसंद के कपड़े, ज्वेलरी गिफ्ट करें और पत्नी पति को कार, पर्स गिफ्ट करें। अगर आपके पति या पत्नी की राशि वृषभ है तो पति पत्नी को घर के सजावट से जुड़ी चीज़ें गिफ्ट दें और पत्नी पति को आईपैड, टेलीफोन या फिर आप कोई भी सिल्वरिश कलर की चीज़ गिफ्ट कर सकते हैं। अगर आपके पति या पत्नी की राशि मिथुन है तो पति पत्नी को स्पा का कूपन गिफ्ट दें और पत्नी पति को सोने की चेन। वैसे तो ऐसा होता नहीं है कि पति कम गिफ्ट पैसे का दे और पत्नी ज़्यादा का दे, तो पत्नी भी पति को कुछ भी ग्रीन कलर की चीज़ भी गिफ्ट कर सकती हैं। अगर आपके पति या पत्नी की राशि कर्क है तो पति पत्नी को सबसे बढ़िया गिफ्ट कहीं घुमाने ले जाएं और पत्नी पति को कोई नॉलेजेबल बुक या फिर कोई होम थिएटर की सीडी गिफ्ट करें। सिंह राशि है अगर आपके पति या पत्नी की, तो पति अपनी पत्नी को पायल, बिछिया, ब्रेसलेट गिफ्ट कर सकते हैं और पत्नी पति को बेल्ट, कोई गोल्ड की चेन या फिर उनके ऑफिस की टेबल पर रखने वाली कोई एसेसरी गिफ्ट करें। अगर पति या पत्नी में से किसी की राशि कन्या है तो क्या करें? तो पति पत्नी को घर की सजावट की चीज़ दे सकते हैं या कंगन, बैंगल्स गिफ्ट कर सकते हैं। और पत्नी पति को अपनी एक प्यारी सी या आपस की एक प्यारी सी तस्वीर भेंट करें। अभी तो मैंने छह राशियों के बारे में बताया है। इसी शो पर आगे थोड़ी देर में छह और राशियों के बारे में बताऊंगी। तब तक एक और ज़रूरी बात, karwa chauth के दिन जानते हैं आज का तीसरा महा उपाय क्या है, हस्बैंड वाइफ से ही जुड़ा हुआ। हर उपाय पत्नी के लिए नहीं है। मुझे सारे पति बताएं, क्या पत्नी से प्यार कम हो रहा है? अब पहले की तरह रोमांस भी नहीं होता। ऐसे में पति को चाहिए कि शुक्रवार को अपनी पत्नी को सुंदर सुगंध वाला परफ्यूम गिफ्ट करें और चांदी की कटोरी चम्मच से दही शक्कर पत्नी को खिलाएं। आपका वीनस स्ट्रांग होगा और फिर से प्यार बढ़ेगा। अब मैं आपको बाकी बची हुई छह राशियों के बारे में बताने जा रही हूँ। आज शाम को व्रत खोलने के बाद पति पत्नी एक दूसरे को क्या गिफ्ट दें ताकि प्यार बढ़े, ये आप जानिए। अब हम जानेंगे तुला से लेकर मीन राशि तक के बारे में। अगर पति या पत्नी की राशि तुला है तो पति पत्नी को श्रृंगार का सामान, परफ्यूम दे सकते हैं और पत्नी पति को वॉच दे सकते हैं या आप भी उन्हें परफ्यूम कोई इत्र दे सकते हैं, रूम फ्रेशनर भी दे सकते हैं। अगर पति या पत्नी की राशि वृश्चिक है तो हस्बैंड अपनी वाइफ को गोल्डन ज्वेलरी या लेटेस्ट गैजेट्स दे और पत्नी पत्नी को रोमांस से जुड़ी कोई बुक या कोई सीडी दे सकते हैं। अगर धनु राशि के हैं आपके पति या पत्नी तो फिर पति पत्नी को ग्लव्स, विंटर कोट या कोई भी सर्दी से रिलेटेड चीज़ दे सकते हैं और पत्नी पति को कोई भी कॉर्न येलो या गोल्डन येलो रंग की कोई भी चीज़ गिफ्ट कर सकती हैं। मकर राशि वाले अगर पति या पत्नी दोनों में से कोई एक हैं तो पति पत्नी को श्रृंगार का सामान और चांदी की कोई चीज़ या चांदी की छोटी सी ब्रिक या सिक्का भी दे सकते हैं। आप गाने की डीवीडी या आईफोन भी दे सकते हैं। अगर पत्नी की राशि या पति की राशि कुंभ है तो हस्बैंड अपनी वाइफ को पत्थर से बने शोपीस या कोई जेम्स वाली या कोई नीलम की, ब्लू सफायर की कोई एसेसरी दे सकते हैं और पत्नी पति को कार, बाइक या उनका कोई अच्छा सा कीचेन भी दे सकते हैं। अगर पति या पत्नी की राशि मीन यानी कि पाइसेस हैं तो पति अपनी पत्नी को कोई गोल्ड की आइटम दे सकते हैं और पत्नी पति को अपने पर्स में पर्स में रखने वाली कोई चीज़ या फिर पर्स ही गिफ्ट कर सकते हैं। आप जानते हैं आपकी फेवरेट हीरोइंस भी अपने पति की लंबी उम्र के लिए हर साल karwa chauth का व्रत रखती हैं। आइए जानते हैं इस साल कैसी तैयारी चल रही है।
Karwa Chauth का दिन है और हमारे साथ हैं आपकी फेवरेट रोशनी ससुराल सिमर का से। तो चलिए उन्हीं से जानते हैं। रोशनी, बहुत बहुत स्वागत सबसे पहले India News पर।
Thank you.
और जैसे कि हम देख सकते हैं काफ़ी खूबसूरत तरीके से सजी हुई हैं आप और karwa chauth की थाली लेकर। तो अगर बता पाए हमारे व्यूअर्स को कि किस तरीके से karwa chauth की ये पूरी पूजा आप करने वाली और ये थाली जो है वो किस तरीके से सजाई है आपने?
Uh, सबसे पहले तो जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये छन्नी, इसके अंदर एक दिया होता है जो आप लाइट करते हो और सबसे पहले जैसे ही चांद निकलता है तो आप उसको देखते हो और फिर अपने पति देव को देखते हो।
जी।
अ, तो this is बहुत प्यारा, मुझे एक्चुअली सबसे फेवरेट मेरा यही है पूरी रस्म में। एंड then ये है श्रृंगार के, माता रानी का श्रृंगार का ऑल the Things.
ji ji.
उसके बाद वी हैव ड्राई फ्रूट्स जो कि हमें सरगी के तौर पे मिलती है एंड, uh, खाने के लिए चटपुट जब हमारा फास्ट टूटता है।
जी
यहाँ पे मिठाई, क्योंकि आप इतने टाइम बाद खाते हो तो कहते हैं कि हमेशा मीठे से अपना फास्ट ऐसे खोलना चाहिए।
जी जी।
और एक्चुअली सबसे पहले तो इसके साथ, जल के साथ, अ, जो आपके मतलब पति होते हैं वो आपको जल पिला के आपका फास्ट तोड़ते हैं, तो कलश में वो एंड नारियल, because नारियल बहुत ही पायस और, अ, बहुत ही ट्रेडिशनल होता है वो।
जी जी।
एंड या और कुछ फूल, again it's very traditional. So
जी जी। अ, उसके अलावा बात करें आपने थाली के अ, पूरे सामान की तो बात करी, जिस तरीके से आप अ, सजी हुई खूबसूरती से, अगर अपने लुक के बारे में कुछ बता पाएँ व्यूअर्स को।
लुक, uh, ऐसे ही है जैसे मतलब बहुत ट्रेडिशनल होता है, बहुत ऑथेंटिक रेड एंड गोल्ड, सुहागन के कलर्स होते हैं ये। तो वही एक मांग टीका है, प्रिटी सी साड़ी है एंड, uh, नई नवेली दुल्हन अभी भी चूड़ा भी डला हुआ है एंड या तो पूरा लुक is like अ सुहागन ओनली।
जो मेहंदी आपने लगवाई है, अगर इसके बारे में भी अ, बात करें, आई मीन देखें आप किस तरीके से पीयूष का नाम भी लिखवाया है पूरे।
<laughs> जी ये देखिए। <laughs> अच्छा कलर चढ़ गया। मेरी सासू माँ मुझसे बहुत प्यार करती है, वो तो दिखता ही है, सिमर माँ मुझसे एक्चुअली में बहुत प्यार करती है। अ, मेहंदी भी एक बहुत ही शुभ, अ, म-, बहुत शुभ मानी जाती है। अ, पति का नाम इसमें छुपा हुआ रहता है, पति को बोलते हैं ढूंढो ढूंढो, बहुत प्यारी रस्में है ये।
जी जी। जब व्रत रख रही हैं अपने पति की लंबी उम्र की कामना के लिए, तो अ, कोई गिफ्ट खास जो एक्सपेक्ट कर रही है रोशनी पीयूष से?
I think हर पत्नी अपने पति से बस, अ, एक ही गिफ्ट लेना चाहती है और चाहती है कि वही वो निभाए भी। और वो कुछ प्रोमिसेस होते हैं जैसे कि आपके पति आपसे हमेशा प्यार करे, आपका ख्याल रखे, सुख और दुख में दोनों में आपके साथ खड़े रहें, अ, अच्छा परिवार जो भी है वो बना रहे, तो ये सब ही है। Like it should be all about good vibes.
Piyush खुद भी आ चुके हैं, I mean जिनके लिए व्रत रखा जा रहा है।
उन्होंने कुछ खाया नहीं है, पानी नहीं पिया है मेरे लिए।
तो ऑब्वियसली बहुत रिस्पेक्ट है उस चीज़ को और मैंने भी ये किया उनके लिए। मैंने भी कुछ नहीं खाया है, मैंने भी पानी नहीं पिया है। So I think this is something which all the guys should do for their you know for their girls, wife, girlfriends, whatever, and they should do that because I think वो रिस्पेक्ट देता है उसको कि जो वो कर रही है मैं भी उनके लिए वही कर रहा हूँ।
Yeah, exactly.
एक दूसरे के लुक के बारे में अगर आप कुछ बता पाए।
आज उन्होंने लाल साड़ी पहनी है, लाल और गोल्डन का कॉम्बिनेशन which is awesome.
जी जी,
और उसी तर्ज पे मैंने भी आज
Yeah.
उनको कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं।
शेरवानी पहनी है और वो भी गोल्ड है, नीचे रेड भी है।
Red hair.
तो I think हम लोग आज we are twinning today.
Yeah, we're twinning. <laughs>
Karwa Chauth पे चलिए, अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बता देती हूँ। देखिए, पति पत्नी का रिश्ता तभी मजबूत होता है जब उनके जीवन में शांति हो। तो क्या आपकी शादीशुदा जिंदगी में शांति नहीं है? पति को चाहिए कि पत्नी की मांग में सिंदूर भरे और पत्नी पति के मस्तक पर पीला टीका लगाएं। दोनों एक दूसरे के लिए ये उपाय करेंगे तो उससे अच्छा और क्या होगा। अब एस्ट्रो स्पेशल की बात करूंगी। ये वो खास टिप है जो मैं आपको देती हूँ ताकि आपकी लाइफ में बदलाव आ सके। जानते हैं आज की खास एस्ट्रो टिप। देखिए, करवा चौथ में आपको एक खास बात बताते हैं। अपनी मैरिड लाइफ का पूरा सुख लेने के लिए, अपने जीवन के प्लेजर्स के लिए आपका शुक्र मजबूत होना ज़रूरी है। आपके हाथ में अंगूठे के ये जो पार्ट है, ये जो उठा हुआ पार्ट है, ये वाला, ये वीनस का माउंट है, इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं। अगर तो ये अच्छे से आपके हाथ में उठा हुआ है, अगर दूर से ही उठा हुआ दिखता है तो तो आपका वीनस अच्छा है, नहीं तो आपको परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। अब खास बात यह है कि अपने शुक्र को बलि कैसे करें। आप गुलाब का इत्र ले लें या फिर नहाने से पहले थोड़ी सी दही ले लें। आप अपने हाथ पर सोने से पहले भी इस हिस्से पर थोड़ी सी कर्ड लगा सकते हैं या गुलाब का इत्र इस उंगली पर अच्छे से लगा लीजिए, इस पोर्शन पर। इसको कुछ दिन लगातार करने पर आपका वीनस पॉजिटिव रिजल्ट देने लगता है। आपके जीवन में मैरिड लाइफ की सुख सुविधा आने लगती है। इसको कुछ दिन लगातार ट्राई कीजिए, मिनिमम एक महीना कीजिए, फर्क आपको खुद ही दिखेगा। एंटरटेनमेंट तो आपका होता ही है, लेकिन पहले अपने कल को सुधारिए। एक छोटा सा काम अगर करने को मिल जाए जिससे हमारा कल सुधरे तो उसमें हर्ज भी क्या है। तो फिर चलिए देर नहीं करते हैं, जानते हैं मेष राशि वाले कल क्या करें। मेष राशि वाले लोग कल के दिन शाम के समय अपने घर में दिया जरूर जलाएं। किस्मत साथ दे रही है आपका कल के दिन 60%। वृषभ राशि वाले लोग सुबह की शुरुआत गर्म पानी पीकर ही करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 72%। मिथुन राशि वाले लोग पॉजिटिव सोचें, जी हाँ, पॉजिटिव सोचेंगे पॉजिटिव होगा। भाग्य साथ दे रहा है आपका 55%।
कर्क राशि वाले लोग क्या करें? तुलसी माँ को जल दीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 67%। सिंह राशि वाले लोग, सुबह बुजुर्गों के पैर छुए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 75%। कन्या राशि वाले लोग, काम में खूब मन लगाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका 80%। तुला राशि वाले लोग, गणपति जी की पूजा कीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 54%। वृश्चिक राशि वाले लोग, बाहर का खाना बिल्कुल ना खाएं, किस्मत साथ दे रही है आपका 68%। धनु राशि वाले लोग, घर की सफाई कीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 73%। मकर राशि वाले लोग, डॉग्स को रोटी खिलाइए आप, किस्मत साथ दे रही है आपका 59%। कुंभ राशि वाले लोग, माता पिता की बात जरूर सुनिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 64%। और मीन राशि वाले लोग, पार्टनर को गिफ्ट जरूर दें, लाइफ पार्टनर भी हो सकता है, बिजनेस पार्टनर भी हो सकता है, और भाग्य साथ दे रहा है आपका 56%। खुशबू शाह ने फेसबुक पर हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। खुशबू के घर में पापा मम्मी के बीच हमेशा झगड़ा रहता है, ऐसे में घर में सुख शांति के उपाय जानना चाहती हैं। खुशबू, आज तो मैंने बहुत सारे उपाय बताए हैं हस्बैंड वाइफ का झगड़ा खत्म करने के लिए, पर फिलहाल आप एक काम और कर सकते हैं। अपने डैडी और मम्मी का एक एक सॉक्स ले लीजिए पहना हुआ, उसको गांठ मारिए तीन, उसको पीले कपड़े में लपेटिए और घर में साउथ वेस्ट डायरेक्शन में रख दीजिए। इस साउथ वेस्ट डायरेक्शन में आप ब्रास का एक स्वास्तिक इसके ऊपर चिपका दीजिए। ऐसा करने पर आपके मम्मी और पापा के बीच छोटे मोटे झगड़े तो चलते रहेंगे, लेकिन वो लंबे नहीं चलेंगे और प्यार भी बढ़ने लगेगा। चलिए अब आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय karwa chauth स्पेशल का बताती हूँ। क्या आपके घर में हमेशा कलेश रहते हैं? किसी की किसी से नहीं बनती है। ऐसे में पत्नी अपने पति के तकिए के नीचे सिंदूर रखे। सिंदूर में थोड़ा सा अगर हो सके तो पार्वती माँ के सामने रखा हुआ सिंदूर भी ले आए। पति जो है अपने तकिए के नीचे कपूर रखें। सुबह उठकर सिंदूर को घर के बाहर आप इस तरह से सजा लीजिए और कपूर को जला लीजिए, रिश्तों में अपने आप मिठास आने लगेगी। कल से हम दिवाली स्पेशल शुरू कर रहे हैं, बस दस दिन बाकी हैं। देश का सबसे बड़ा त्योहार आने वाला है। दिवाली का इंतजार आपको साल भर रहता है। एक दिन में लक्ष्मी जी आपकी किस्मत बदल सकती हैं, तो रुकना क्यों? कल से ही हम दिवाली स्पेशल शुरू कर रहे हैं। रोज सास बहू family guru देखते रहिए।